नमस्कार दोस्तों, हर्षित दिवेदी एजुकेशन में आपका स्वागत है, मेरा नाम है विनीच सागर, डेली वनलेनेस 18 एपरिल 2022, आज के इंपोर्टम वनलेनेस कौन कौन सा है चेक करते हैं, सबसे पहला होकी वेलकब 2023, देखिए इंटरनाशनल होकी फेडरेशन का सीनिय मेंस होकी वेलकब 2023 होने वाला है, ओडिशा में, तो चीफ मिनिस्टर नवीन पतनाइक साब, ओडिशा का कालिंगा स्टेडियम में, लोगो ओफ एफ एच सीनियर मेंस होकी वेलकब 2023 अन्वीन किया है, यह है लोगो, नौ, दे स्टेट विल ओगनेस्ट टूर्णमें बोत इ यह जो होकी वेलकब पर यह क्वाड़नियल टूर्णमेंट है, मतलब चार साल में एक बार होता है, नौ, दे चीफ मिनिस्टर है डिसमबर 24 अनौन्स्ट सेटिंग अप ओफ बिर्जा मुंदा होकी स्टेडियम इन रूरकला, देखिए रूरकला में बिर्जा मुंदा होकी स के बारे में, इंडियन होकी टीम मोस्ट सक्सेस्फुल साइड है इन इस्टरी अफ ओल्मिक्स, इन उनने 8 गोल्ड, 1 सिल्वर और 3 ब्रॉंज मेडल जीता है ओल्मिक से, गोल्डन एर्स कब बोलता है, 1928 से लेके 1956 तक, मतलब 1928 ओल्मिक से 1956 का ओल्मिक्स तक, इंडियन होकी सीनियर, धन्दाच, पिल्लेई, एक्सेटरा, एंड बेबलबीर सिंग, इंडिया वन देर 5 ओल्मिक होकी गोल्ड मडल अड़ा, 1952 हेल्सिगी गेम्स, यह सब इंफोर्मेशन आपको मालूम होगा, पर और एक इंफोर्मेशन नहीं है दोस्तों, हावोवर इन कोंट्रास्ट अगला है, आएंट बीव, इस्रेइल अपना न्यू लेसर निसेल डिफेंस सिस्टम सकसस्वली टेस्किया है, जिसका नाम है iron beam यह one type of aerial defense system है आप लोग इसरेल का ही iron dome के बाइर में सुना होगा जो इसरेल-Palestine conflict के टेम पर काफी famous हुआ था iron dome के से काम करते है basically इसरेल अपने bodies में iron dome को install करते है जब कोई enemy country से aerial missiles, rockets वगरा fire होता है तो iron dome से automatically counter missiles fire होते है और हवा में ही इन incoming missiles को यह destroy कर देते है तो ऐसा iron dome काम करते है आप iron beam के से काम करेंगे iron beam basically directed energy weapon system है iron beam से laser beam fire होगा तो physically कोई weapons fire नहीं होगा के वह laser beams होगा laser का मतलब का है light amplification by stimulated emission of radiation तो यह जो laser beam है उसका wavelength काफी high है high energy laser beam है यह जो incoming missile से उन्हें destroy कर देगा तो physically कोई weapon का firing नहीं होगा के अब लेसर शोट से जितने incoming UAV से rocket से, mortar से, long range missile से anti-tech missile से इन सब को destroy करेंगे now iron beam works on a fiber laser system to destroy any airborne object तो basically अगर आप ज्यादा specifications में जाओगे fiber laser system का इस्तमाल होते हैं अब यह क्या है ज्यादा technicality मुझे भी नहीं वालू में बस अब यहीं समझ लीजेगा physically कोई weapon fire नहीं होगा कैवल laser shots होगा और इसे fiber laser system बोलते हैं now iron dome defense system has been a great success with a 90% interception rate against incoming rocket fire iron beam से पहले जो iron dome defense system इसे ले यूज़ किया था इसका 90% interception rate है वैसे पालस्तिन से काफी सारे rockets and missiles वायर हुए थे उसमें से 90% destroy किये थे iron dome now यह directed energy weapon का मतलब क्या होते है दोस्तों जैसे यह iron beam जो है यह directed energy weapon है it is a ranged weapon that damages its target with highly focused energy including laser, microwaves, particle beams sound beams etc. देखिए directed energy weapon मतलब physically यह कोई missile, rocket, bomb, कुछ fire नहीं करेगा बस इस weapon से high focused energy pass होगा like lasers, microwaves, particle beams sound beams etc. और यह energy से incoming missiles, rockets जो भी है उसे वो destroy करेगा इस तरह जो weapons इसे directed energy weapon बोलते है और यह future होने वाला है ठीक है आने वाले time पर यही weapons maximum countries डेवलप करने वाला है इंडिया भी research कर रहा है directed energy weapons बनाने के लिए अगला है KVAC longers बना रसी पश्मिना पश्मिना प्रोडक्स के वारे में अपने सुना होगा यह basically ले लदाक रीजियन से बिलोग करते है अब तक पश्मिना प्रोडक्स जो है के अबल ले लदाक रीजियन में और जम्मो अन कश्मिर रीजियन में प्रोड्यूस होता था पर अपसे यह वारनासी में भी प्रोड्यूस होगा तो दे प्रीमियम पश्मिना प्रोडक्स प्रिपेड बैई highly skilled khadi वीवेस और वारनासी तो वारनासी के जो पश्मिना प्रोडक्स प्रोड्यूस होगा इसमें made in वारनासी वाला टैग भी लगाया होगा अब दोस्तों वारनासी में यह जो पश्मिना प्रोडक्स प्रोड्यूस होगा इसके लिए वूल जो है लदाक से आएंगे लदाक से डेली आएंगे वूल उथर deharing, cleaning, processing वगर होगा इसके बाद ये वापस ले लेके जाएंगे उथर women khadi artisan से वो modern चर्खास में वो wool को यान में convert करेंगे तो modern चर्खास उनके लिए khadi villages and industries commission प्रोवेट किया है इसके बाद ये जो finished यान है ये वापस वारने सी आएंगे वो जो finished यान को फिर khadi vives सिला के पश्मिना प्रोवेट्स बनाएंगे तो ये process चलेगा ये बताया है अगला है first flying training in north east region civil aviation minister जोदिरातित्या M. सिंध्या और chief minister of Assam हिमानता विश्वाशर्मा recently first flying training organization इनोगरेट किया है north eastern region में लीला बरी इन आसाम है ministry of civil aviation के हिसाब से लीला बरी इस एमंग्स nine FTOs to be established in five airports in the country with the month of June 2022 तो ministry of civil aviation का plan ये है पांच airports में nine FTOs establish करने का वैसे FTOs का काम क्या है पाइलेट्स को training देने का FTOs में basically aircraft रहते हैं जिसमें pilots अपना training कर सकते हैं now वो पांच airports कौन-कौन सा है जहां nine FTOs आएंगे बेलगावी अनकालबुरगी इन करनाटका जलगाओं in the state of महारास्टा खजु राहो इन मत्यपरदेश और लीला बरी इन आसाम now with these FTOs इंडिया will aim to become a global hub for training of pilots तो pilots को training करने के लिए एक global hub बनने का plan है इंडिया का आज प्रसंद लीला बरी में Red Bait Aviation Haar Station two aircraft for flying training तो आभी के लिए दो aircraft है पाइले ट्रेनिंग के लिए टेक नाम P2008JC single engine और टेक नाम P20060 multi engine और ये जो एरकाफ का नंबर से ये भी इंक्रीस करेंगे आने वाले टाइम पर अभी किसाब से इंडिया में जितने pilot से वो training के लिए बाहर जाते है पूरे नहीं 40% बाहर जाते है तो इसे हमारा foreign exchange में obviously loss होगा अगर इंडिया में training करेंगे तो हम foreign exchange भी save कर सकते हैं तो ये जो 9 FTOs आएंगे आने वाले टाइम पर इसे हमारा काफी foreign exchange भी save होगा इंडिया में ही basically domestic training मिल जाएगा pilots के लिए और in order to reduce this government has decided to open up 9 new FTOs by this year ये मैंने आपको पहले ही कह दिया June के अंदर 9 FTOs inaugurate होगा इंडिया के अंदर और अगला stage में 15 new FTOs established होगा taking the current number of FTOs in the country from 34 to 58 तो अभी किसाब से इंडिया में 34 FTOs है वो 58 होगा आने वाले टाइम पर फाइनल लूस वर्ल चागास दे देखी एक life threatening disease है जिससे serious heart and digestive issues हो सकता है इसका नाम है चागास disease अब ये नाम कहा से आया इस नेम्ड आफ्टर ब्रसीलियन physician Carlos Chagas जिन्होंने इस disease को 1909 में डिसकवर किया था तो इस disease के बारे में awareness फिलानी के लिए हर साल April 14 को World Chagas Day अब्जर्व करते है Now the disease is also called American Trypanosomiasis Silent disease और Silenced disease तो अलग अलग नामे चागास disease का American Trypanosomiasis Silent disease और Silenced disease और यह होता है एक Parasite की वज़े से जिसका नाम है Trypanosoma cruzi And this parasite is transmitted to humans through triatomine bug अब यह जो bug है इसका नाम है triatomine bug तो triatomine bug Trypanosoma cruzi करके एक Parasite को carry करते हैं और इस bug को kissing bug भी बोलते हैं And the disease usually affects impoverished people living in rural areas under poor hygiene conditions तो जहां poor hygiene conditions follow होता है उथरी सबसे यादा लोगों को यह disease affect करता है Like people in regions like Central America, Mexico, South America are more prone to catching the disease World Chagas Day पहली बार observe किया था April 14, 2020 को मतलब दो साल पहले ही World Chagas Disease Day अबसर्व करना शुरू किया Now April 14 was chosen to mark the day as the first case of Chagas disease in human was reported April 14 को क्यों चुना गया पहली बार 1990 में Chagas disease एक human में April 14, 1990 में report हुआ था इसलिए April 14 को World Chagas disease day करके observe करता है तो दोस्तों that's end of it I hope आपको वीडियो इन्फोर्मेटिव लगाओ लक्षे की PDF आपको टेलिग्राम चानल में मिल जाएगा जिसका लिंक नीचे प्रवेड़ेड़ है ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेर कीजिएगा Thank you for watching, bye bye, have a next day